पॉपलेशन वाइज रीजन मार्क करेंगे तो पहले 100 मिलियन पॉपलेशन से ज्यादा जहां पर है वो रीजन मार्क करेंगे तो इसमें उत्रप्रदेश को ले लीजिए उत्रप्रदेश का पूरा रीजन और बिहार का पूरा रीजन इंक्लूड कर लीजिए इसमें ये 100 मिल अब इदर महराश्ट्र की तरफ आईए तो महराश्ट्र का रीजन भी इसी में इंक्लूडिड है ओवर हंड्रीड मिलिन पॉपलेशन इसको मार्क कर दीजिए अब हम लोग मार्क करेंगे 50-200 मिलिन पॉपलेशन जिन एरियास की है तो इसमें आप वेस्ट बिंगॉल को इंक्लूड कर लीजिए इसको डॉट से दिखा दीजिए 50-100 मिलिन पॉपलेशन वाले एरियास को और ये जो दोनों पैचेज हैं हाई पॉपलेशन के इसको जॉइन कर दीजिए तो एक पैच अधर बन गया और एक पैच अधर बन गया इधर कश्मीर के पास का जो रीजिन है उसको यूपी से जॉइन कर दीजिए अब ये एक पैच दिख रहा है और ये एक पैच दिख रहा है तो ये वाला पूरा पैच तो 50-100 million population वाला रीजिन है अब इस पैच में हमको क्या एकस्क्लूड करना है ये पूरा रीजिन जो 36 गव जारकंड का रीजिन है इसको और उडिलिसा का जो मेजर रीजिन है उसको एकस्क्लूड करना है इसको exclude करके और इदर नीचे केरल का region exclude करना है अब जो ये patch बचा ये 50 to 100 million population का patch है अब हमको 25 to 50 का patch दिखाना है तो ये मैंने अलग किया था इसको आप cross से दिखा दीजिए ये 25 to 50 sparsely populated area है कम population है यहां की और इदर चले जाएए तो इदर जो हर्यांगा का region है ये region और थोगा उपर तक ये जो region है ये 25 to 50 million population वाला region है और इसी range में इदर अरुणाचल प्रदेश और आसम वैली का जो region है वो आता है तो ये 25 to 50 million population का region है और इसी में आप इसको केरल को भी include करिए इस तरह केर वैजिए 25 to 50 million के वाला region है